Hello friends, welcome to the news analysis of The Hindu for 25th of July 2020. Let us see the important news for today. First page पे आज न्यूज़ है, cases cross 13 lakh mark, daily deaths are over 750. तो India में कोरोना वायरस की स्थिति बहुत ज़्यादा बिगड़ रही है, हर दिन और ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं। सो मार्जिनली भी ये जो केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। तो अगर हम एक स्लोप की बात करें, अगर हम एक सिंपल स्लोप भी ड्रॉ करें, तो ये जो स्लोप है ये हर दिन और ज़्यादा बढ़ रही है। तो अगर पहले दस हज़ार केसेस आते थे, अब ये बढ़कर बीस हो गए, फिर तीस हो गए, और अब तो वो सिचुएशन आ गई है that yesterday 48,962 new cases were recorded एक दिन में। तो मार्जिनली भी जो ये रेट है वो बढ़ता जा रहा है बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से, जो कि एक बहुत चिंता की बात है। और India में अब तक एक्टिव तेरह लाख से भी ज़्यादा केसेस हो चुके हैं। Not active, total cases तेरह लाख से ज़्यादा हो चुके हैं, जिसमें से जो एक्टिव केसेस हैं वो साढ़े चार से पाँच लाख के करीब हैं। तो इसमें से आठ लाख के करीब जो लोग हैं वो रिकवर हो चुके हैं और टोटल केसेस अब तक जो है वो तेरह लाख क्रॉस कर गए हैं। तो एक बहुत ही ज़्यादा चिंता की बात है, क्योंकि India में सबसे ज़्यादा तेज़ी से ये केसेस बढ़ रहे हैं in proportion to the total number of cases. तो यूएसए में एक दिन में छियासठ हज़ार केसेस हुए, India में अड़तालीस हज़ार केसेस और ब्राज़ील में चालीस हज़ार के आसपास। लेकिन उसमें पर जो टोटल नंबर ऑफ़ केसेस के मुकाबले में वो जो बढ़त है वो India में सबसे ज़्यादा है। तो एक बहुत ही चिंता की बात है। हालाँकि रिकवरी रेट India का अभी 63% के आसपास चल रहा है, बट ये भी बहुत ज़्यादा कोई सेटिस्फैक्ट्री बात नहीं है, क्योंकि नंबर ऑफ़ केसेस हर दिन बढ़ते जा रहे हैं मार्जिनली। और साढ़े सात सौ के करीब जो डेथ्स हैं वो एक दिन में होनी शुरू हो गई हैं ऑन एन एवरेज। तो एक बहुत ही चिंता की बात है। हर दिन हमारे यहाँ सैम्पलिंग जो है वो तीन से साढ़े तीन लाख की जा रही है। तो इस तरह से जो number of cases tested and number of cases detected जो है वो करीब दस परसेंट है, दस परसेंट से भी ज़्यादा है। तो अगर साढ़े तीन लाख केसेस जो है वो टेस्ट किए गए हैं तो उसमें से साढ़े तीन लाख में से करीब पचास हज़ार के करीब जो है वो इन्फेक्टेड आए हैं। और लेकिन एक अच्छी खबर जो है वो ये कि India में पहली जो वैक्सीन डेवलप हुई है, जो कि भारत बायोटेक ने डेवलप की है और एम्स में इसकी टेस्टिंग की गई है, यह है कोवैक्सीन। ये कोवैक्सीन भारत बायोटेक ने डेवलप की है। तो ये पहली बार इसका शॉट जो है वो एक थर्टी ईयर ओल्ड मैन को दिया गया है और अब ये देखना होगा कि उस, उनमें ये इम्यूनिटी डेवलप कर पाता है या नहीं। तो ये अभी इनिशियल स्टेजेस पे है वैक्सीन की डेवलपमेंट। जैसा कि हमने पहले भी बात की थी कि जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है लंदन में, उसने अब तक सबसे ज़्यादा कन्विंसिंग रिजल्ट दिखाए हैं वैक्सीन डेवलपमेंट में। और दुनिया जो है वो इस वक्त बहुत बेसब्री से एक वैक्सीन डेवलपमेंट का इंतज़ार कर रही है। लेकिन जैसा कि हमने एक एडिटोरियल में डिस्कस भी किया था कि वैक्सीन डेवलप करते हुए कोई भी शॉर्टकट ना अपनाया जाए, क्योंकि अगर किसी भी शॉर्टकट की वजह से बाद में कोई उसका साइड इफ़ेक्ट अगर सामने आता है तो वो बहुत ही ज़्यादा दूर वो बात तब तक पहुँच चुकी होगी, क्योंकि तब तक ये कई सौ करोड़ लोगों को एडमिनिस्टर हो चुकी होगी। इसलिए वैक्सीन डेवलपमेंट का काम जो है वो अपने पूरे प्रोसेस के अकॉर्डिंग होना चाहिए और उसमें किसी भी तरह की कोई जल्दबाजी या कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए जिससे कि किसी प्रोसेस को बीच में छोड़कर आगे बढ़ा जाए। तो कोवैक्सीन अगर India के लिए India में डेवलप हो जाती है तो ये भारत के लिए बहुत ही एक गर्व की बात होगी कि हमारी इंडिजिनसली डेवलप्ड एक वैक्सीन कोरोना को मात देने में सक्षम हो जाएगी। आज का एडिटोरियल है जुडिशियल इनडिसिप्लिन। तो राजस्थान में पिछले कई दिनों से जो भी चल रहा है, वहाँ के जो उप मुख्यमंत्री थे श्री सचिन पायलट, उनके साथ कुछ 18 से 20 एमएलएज जो कि पार्टी के खिलाफ बगावत करने पे उतर आए थे, तो ये सब वहाँ पर चल रहा है। और ऐसे में श्री सचिन पायलट जो हैं उन्होंने राजस्थान विधानसभा के स्पीकर के द्वारा जो नोटिस इशू किया गया था उस पर अभी रोक लगा दी है। तो इस रोक को, इस ऑर्डर को यहाँ पर जो है हाई कोर्ट के इस ऑर्डर को यहाँ पर एनालाइज किया गया है इस एडिटोरियल में। और इस एडिटोरियल में जुडिशियल इनडिसिप्लिन जो है वो इस बात को कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये साफ तौर पर अलग-अलग अपने फैसलों में कहा हुआ है कि जब तक प्रिजाइडिंग ऑफिसर का या स्पीकर का जो फैसला है वो नहीं आ जाता तब तक कोर्ट जो है इस मामले में इंटरफेयर नहीं कर सकती। तो जो हमारा संविधान है उसमें एंटी डिफेक्शन लॉ की जो प्रोविज़न है वो टेंथ शेड्यूल में मेंशन्ड है और टेंथ शेड्यूल के अकॉर्डिंग जो फाइनल अथॉरिटी है जो इसके ऊपर फैसला लेगी कि डिफेक्शन होती है या नहीं होती है, वो उस हाउस का प्रिजाइडिंग ऑफिसर होगा। तो विधानसभा के केस में वो उस विधानसभा के स्पीकर हो जाते हैं। तो स्पीकर जो है उन्होंने एक नोटिस इशू किया है श्री सचिन पायलट जी को और उनके बाकी साथ में जितने भी विधायक हैं, उसके ऊपर श्री सचिन पायलट जी ने रोक जो है वो ले ली है हाई कोर्ट से। तो इस आर्टिकल में यही कहा गया है कि वो जो रोक है वो गैर संवैधानिक है, वो जुडिशियल इम्प्रॉपराइटी की निशानी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने अलग-अलग फैसलों में कहा हुआ है कि जब तक प्रिजाइडिंग ऑफिसर का फैसला नहीं आ जाता तब तक कोर्ट उसके बीच में दखल नहीं दे सकती। अभी कुछ महीनों पहले भी कर्नाटका में भी ऐसा ही हुआ था, जब वहाँ के स्पीकर ने भी आ, कुछ लोगों को डिस्क्वालीफाई करने के लिए एक नोटिस इशू किया था, तो वो जो एमएलए थे वो सुप्रीम कोर्ट में चले गए थे और सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर ये कहा था कि हम तब तक इस मामले में दखल नहीं दे सकते जब तक स्पीकर आपको या तो डिस्क्वालीफाई कर दें या फिर आपको डिस्क्वालीफाई करने से मना कर दें। इस बीच अगर उन्होंने अभी तक कोई फैसला नहीं लिया है तो आप उसको कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते, आप सिर्फ उनके फैसले को कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं। जबकि अभी तक राजस्थान में स्पीकर ने कोई भी फैसला नहीं लिया है, तो उनके फैसला लेने से पहले ही कोर्ट का उसके ऊपर रोक लगाना यहाँ पर गलत बताया गया है, क्योंकि स्पीकर भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है।
और कोर्ट्स भी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी हैं। तो एक तरह से ये जुडिशियल ओवररीच का मामला बताया जा रहा है कि स्पीकर की पावर्स को एनक्रोच करने की या उस पर दबाव डालने की कोशिश की जा रही है और ऐसा नहीं होना चाहिए। तो यही इस पूरे उसमें बताया गया है। एक केस मेंशन किया गया है जिसका नाम है Kihoto Hollohan versus Zashilu and others. तो ये एंटी डिफेक्शन लॉ में एक बहुत ही मेजर जजमेंट है जिसमें ये कहा गया था कि presiding officer is the deciding authority और प्रिजाइडिंग ऑफिसर का जो भी फैसला होगा वो फैसले के बाद उसका जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है। लेकिन क्योंकि फैसला अभी तक आया नहीं है इसलिए जुडिशरी का बीच में दखल देने का कोई मतलब नहीं बनता, ये इस आर्टिकल में बताया गया है। और अंत में ये कहा गया है कि अगर जो न्यायपालिका है, जो जुडिशरी है, वो इस तरह के फैसले देगी तो उससे वो कॉन्स्टिट्यूशन के लिए भी अच्छा नहीं है और वो एक डेमोक्रेसी के लिए भी अच्छा नहीं है, जुडिशियल डिसिप्लिन के लिए भी वो अच्छा नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का कोई भी फैसला मानने के लिए हाई कोर्ट जो है वो बाध्य होता है। लेकिन हाई कोर्ट ने इसको अलग तरह से इंटरप्रेट करके उस फैसले को नहीं माना है और बीच में इंटरफेयर कर दिया है, तो ये गलत बात है। ये बात ज़रूर है कि हाई कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ जो पार्टी हारी है वो अब सुप्रीम कोर्ट ज़रूर जाएगी। तो ये अब देखना होगा कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो हाई कोर्ट की इस फैसले को पलटती है या फिर उसे कायम रखती है। दूसरा जो एडिटोरियल है वो आर्म्स एंड द वुमेन, यानी कि जो महिलाओं को थल सेना में परमानेंट कमीशनिंग दे दी गई है, आर्मी में जो परमानेंट कमीशनिंग दी गई है उसके ऊपर ये एडिटोरियल है। तो इसकी न्यूज़ हमने कल की वीडियो में कवर की थी, अगर आपको डिटेल देखनी है तो आप वहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर हम इस एडिटोरियल को अगर एनालाइज करें तो इसमें इस फैसले को बहुत ही सही ठहराया गया है। इसमें बताया गया है कि कैसे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने या रक्षा मंत्रालय ने ये जो नोटिफिकेशन इशू की है, इससे महिलाओं को एक समानता का अधिकार देने में बहुत एक बहुत ही बड़ा स्टेप है ये उस दिशा में। लेकिन इसमें यह भी कहा गया है कि हालाँकि अंत में जो पिटिशनर्स हैं उनकी जीत हुई है, लेकिन इसमें ये बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि अब तक ये फैसला क्यों इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। दिल्ली हाई कोर्ट का जो फैसला था वो आज से 10 वर्ष पहले आया था और उसके बाद 3 बार सरकार जो है वो बदल चुकी है केंद्र में। कांग्रेस की भी सरकार रही, बीजेपी की भी सरकार रही, गठबंधन की सरकार भी रही। तो ऐसे में ये सवाल उठना ज़रूरी है कि क्या सरकार की इसमें कोई मंशा नहीं थी कि वो महिलाओं को परमानेंट कमीशन प्रोवाइड कराए? क्या ये सिर्फ कोर्ट के सख्ती की वजह से या सुप्रीम कोर्ट के फैसले की वजह से ऐसा किया गया है, या क्या सरकार की भी इसमें कुछ मर्जी है? जैसा कि इसमें बताया गया है कि जब कोर्ट में ये केस चल रहा था तो सरकार की तरफ से ऐसे आर्ग्यूमेंट्स, ऐसे तर्क दिए गए कि फिजियोलॉजिकली जो महिलाएँ हैं वो इतनी कैपेबल नहीं होती, या वो जो वहाँ पर मेल कैंडिडेट्स होंगे या जो मेन होंगे वो विमेन के कमांड्स को या उनके ऑर्डर्स को मानते हुए असहज महसूस करेंगे। तो इस तरह के कुछ आर्ग्यूमेंट्स कोर्ट में दिए गए थे। तो इस एडिटोरियल में यही बताया गया है कि इस मानसिकता को बदलने की ज़रूरत है। तो ये जो एक जेंडर बैरियर है ये हो सकता है कि इसको ठीक किया जा चुका हो, लेकिन जो इनइक्विटी है, जो असमानता सोच में है, उसको दूर करने में अभी भी वक्त लगेगा।
और इसमें यह भी दिखाया गया है कि कैसे जो आर्मी में ऑफिसर्स हैं उनमें जो महिलाएँ हैं उनका रिप्रेजेंटेशन बहुत ही कम है। तो कुल चालीस हज़ार आठ सौ पच्चीस आर्मी ऑफिसर्स हैं India में और उसमें से सिर्फ एक हज़ार छः सौ तिरपन जो है वो महिलाएँ हैं। तो बहुत ही कम इनका प्रोपोर्शन है, करीब चार प्रतिशत के करीब इनका प्रोपोर्शन है, जो कि बहुत ही कम है। तो इसमें यही बताया गया है कि ये फैसला अब आ गया है, इस फैसले का स्वागत किया जाना चाहिए। सरकार को इस फैसले को पूरा अच्छे से लागू करना चाहिए in letter and in spirit, और अपनी मानसिकता में भी बदलाव लाना चाहिए कि कैसे जो महिलाएँ हैं वो हर तरह की पोस्ट के लिए, कमांड पोस्ट हो चाहे वो कॉम्बैट पोस्ट हो, उसके लिए वो तैयार हैं। जैसा कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और इसराइल जैसे देशों से भी हमें सीखने को मिल सकता है कि वहाँ पर जो महिलाएँ हैं वो आर्म्ड फोर्सेस में बहुत ही बढ़ चढ़कर अपना हिस्सा लेती हैं और उसमें अपना रोल प्ले करती हैं। और ये दो ऐसे देश हैं जिनकी आर्मी की मिसाल पूरी दुनिया में दी जाती है, इसलिए ऐसा बिल्कुल नहीं है कि महिलाएँ जो हैं वो आर्मी में किसी भी तरह से कमज़ोर साबित होती हैं। तो इस मानसिकता को बदलने की ज़रूरत है। तो यही इस एडिटोरियल में बताया गया है। China asks US to shut Chengdu consulate. तो कल की वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जो यूएस है उसने भी चाइना का एक कॉन्सुलेट बंद कर दिया है। कहाँ पर? ह्यूस्टन में। ह्यूस्टन एक स्टेट है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। तो ह्यूस्टन में चाइना का एक कॉन्सुलेट है, ये भी एम्बेसी की तरह होता है, लेकिन ये एम्बेसी से एक ग्रेड छोटा होता है। तो इसको जो यूएस है उसने बंद कर दिया है और उसी के जवाब में अब चीन ने भी यूएस का एक कॉन्सुलेट बंद कर दिया जो कि चेंगडू यानी कि चाइना में है। तो इससे जो है इनके बीच में जो एनमिटी या जो दुश्मनी चली आ रही है पिछले कई सालों से, पहले वो ट्रेड वॉर के रूप में थी, फिर अब वो डिप्लोमेटिक वॉर में भी इतना गलत रूप ले चुकी है कि अब वो एक दूसरे के कॉन्सुलेट भी बंद करने शुरू हो गए हैं। और इससे अगली स्टेज जो है वो मिलिट्री वॉरफेयर की हो सकती है, जो कि पूरी दुनिया के लिए एक खतरे की घंटी होगी, क्योंकि ये दोनों देश जो हैं वो दुनिया के सबसे बड़ी मिलिट्रीज़ में से जो टॉप टू मिलिट्रीज़ हैं वो इन दोनों देशों की हैं। इसके अलावा अगर ये इकोनॉमिक वॉर और आगे जाती है या जो अर्थव्यवस्था में ये जो इनकी जंग चल रही है वो और आगे जाती है, तो वो भी वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए भी बहुत दुख की बात होगी, क्योंकि ये दोनों दुनिया की सबसे बड़ी दो इकोनॉमीज़ हैं। तो इन दोनों देशों के इतने बड़े जो साइज़ की वजह से, चाहे वो मिलिट्री हो चाहे वो इकोनॉमी हो, उसकी वजह से पूरी दुनिया पर इसका असर होना लाजमी है। और इसमें यही बताया गया है कि कैसे ये दोनों देश एक दूसरे के साथ अपने जो संबंध हैं उनको दिन ब दिन और नीचे गिराते जा रहे हैं। इससे सिक्योरिटी को भी खतरा है। और ये सारी शुरुआत इसलिए हुई थी क्योंकि यूएसए ने ये इल्ज़ाम लगाया कि चीन के कुछ ऐसे सिटीजन्स हैं जो कि चीन के, जो कि यूएसए के जो रिसर्च है कोविड वैक्सीन के ऊपर उसको चुराने की कोशिश कर रहे थे। तो यूएसए ने ऐसे दो जो नेशनल्स थे उन पर हैकिंग का इल्ज़ाम लगाते हुए उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश की, लेकिन वो जाकर चाइनीज़ कॉन्सुलेट में छिप गए। तो तब से लेकर यूएस और चाइना के बीच में ये तनातनी चल रही है। चाइना ने ऐसी किसी भी चीज़ से इनकार किया है कि हम ऐसा कुछ हैकिंग करने की कोशिश कर रहे थे। तो ये एक नया लो है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। तो ये देखना अब होगा कि ये जो संबंधों में जिस तरह की कड़वाहट आई है ये आगे कितनी आगे तक जाएगी और चाइना और यूएस जो है वो क्या मिलिट्री वॉरफेयर में जो है इन्वॉल्व होंगे या ये डिप्लोमेटिक वॉर भी जो है ये कितनी लंबी चलेगी। इकोनॉमी पेज पर न्यूज़ है, बैंक्स ग्रॉस एनपीएज में climb to as much as fourteen percent, fourteen point seven percent by March, says RBI. तो रिजर्व बैंक ऑफ India ने कहा है कि जो एनपीएज हैं वो मार्च के महीने तक यानी कि मार्च 2021 तक 14.7% तक जा सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि एनपीए होता क्या है। सो एनपीए होता है non performing asset, non performing asset. और नॉन परफॉर्मिंग एसेट का मतलब होता है वो लोन जो वापस नहीं आए, यानी कि एसेट होती है जो बैंक जो भी लोन देती है वो बैंक के लिए एसेट होती है। तो बैंक के लिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट वो होगी जिस लोन के जो किश्तें हैं वो आनी बंद हो गई हैं या जो लोन है वो नॉन परफॉर्मिंग बन गया है, अब वो वापस नहीं आएगा। तो यानी कि बैंक के जो ऐसे लोन हैं जो वापस नहीं आते उन्हें हम कहते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। तो मार्च 2020 के लेवल के अनुसार जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स थे वो 8.5% चल रहे थे और इसके ठीक एक साल बाद इसके 14.7% होने की संभावना आरबीआई ने जताई है। ये बिल्कुल डेफिनेट फिगर नहीं है, ये एक एस्टिमेट है रिजर्व बैंक ऑफ India का। और इससे हमें पता चलता है कि अगर जो हालात हैं वो बहुत ज़्यादा बदतर रहे तो ये करीब दुगना भी हो सकता है, यानी कि साढ़े आठ से साढ़े चौदह प्रतिशत तक जा सकता है। तो ये एक बहुत ही बुरी खबर है और इसका जो मुख्य कारण बताया गया है वो है कोविड नाइन्टीन, यानी कि कोविड नाइन्टीन के बाद जो इकोनॉमी में हमने लॉकडाउन देखा और उसकी वजह से इकोनॉमी जितनी भी डाउन आई तो उसकी वजह से जो एनपीएज हैं वो बढ़ेंगे, क्योंकि बहुत से ऐसे सेक्टर्स हैं जो स्ट्रेस हो गए हैं, जैसे कि टेलीकॉम सेक्टर जो है वो स्ट्रेस्ड है, उसी तरह से जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो स्ट्रेस्ड है और सबसे ज़्यादा सर्विस सेक्टर जो है वो स्ट्रेस्ड है। सर्विस सेक्टर की बात करें तो कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जो कि लॉकडाउन की वजह से बहुत ज़्यादा बुरी तरह से जिन्होंने सफ़र किया है, जैसे कि टूरिज़्म, Hospitality, food and beverages, तो ये कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं, होटल इंडस्ट्री, रेस्टोरेंट्स, तो ये सारे जो हैं इन, इन्होंने बहुत ही बुरी तरह से इनका बिजनेस इफेक्ट हुआ है और उसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट में बहुत कमी आई है और उसकी वजह से ओवरऑल जो इकोनॉमिक प्रोडक्शन या प्रोडक्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा डाउन चली गई है। तो इसका जो असर है वो सबसे ज़्यादा सर्विस सेक्टर पे देखने को मिलेगा और सर्विस सेक्टर के नीचे जाने की वजह से ही ये जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं बैंक्स के वो बढ़ जाएंगे, क्योंकि इनमें से कई सारे सेक्टर्स ने बैंक से बहुत सारा पैसा उधार में लिया हुआ है, तो अब ये उसको वापस कर पाने में सक्षम नहीं है, इसलिए इसके जो एन पी एज हैं बैंक्स के वो बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो यही इस, अ, न्यूज़ में बताया गया है। लेकिन एक अच्छी बात जो बताई गई है वो ये कि जो फाइनेंशियल सिस्टम है देश का वो ओवरऑल स्टेबल ही है, कि चाहे जितना भी सिस्टमिक रिस्क हो लेकिन जो बैंक, जो ओवरऑल इकोनॉमी की स्टेबिलिटी है वो अच्छी है। और यही एक अच्छी बात है कि जब इकोनॉमी धीरे-धीरे रिकवर होगी तो इकोनॉमी का जो बेस है वो किसी भी तरह से ख़राब नहीं हुआ होगा। तो ये एक टेम्परेरी जो है बात है, तो ये वक्त के साथ-साथ ठीक भी हो जाएगी। लेकिन सरकार को आरबीआई की इस रिपोर्ट को सीरियसली लेते हुए इसके लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए, जिसमें कि पैकेज यानी कि इकोनॉमिक पैकेज सरकार को और ज़्यादा अनाउंस करना चाहिए और जो मार्केट है या जो इकोनॉमी है उसमें लिक्विडिटी को बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ किया जाना चाहिए। तो जो आरबीआई की bi monthly, bi, bi monthly monetary policy आएगी उसमें ये देखना अब रोचक होगा कि क्या आरबीआई और ज़्यादा अपने रेट्स को कम करती है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोन सस्ते हों और उसको आसानी से लिया जा सके। दूसरी तरफ जो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी बोर्ड है, in insolvency and bankruptcy board of India, उसका भी अब काम जो है वो ज़्यादा पेचीदा हो जाएगा, क्योंकि बैंक्रप्सी के लिए बहुत सारी कंपनीज या बहुत सारे सेक्टर्स जो है वो फाइलिंग कर सकते हैं। तो ऐसे में किस कंपनी को बैंकरप्ट डिक्लेयर करना है ताकि इकोनॉमी को उसका कम से कम नुकसान हो, ये देखना भी बहुत ज़रूरी है। सो थैंक यू दोस्तों, ये था The Hindu का एनालिसिस। Thank you for watching.